Hello student and welcome to this video. मैं Prashant Kanoje, assistant professor zoology. Today's topic is sense organ of earthworm. Earthworm में आइज, पल्प्स एंड टेंटिकल्स का अभाव होता है, मगर ये टच, केमिकल्स, लाइट एवं विभिन्न प्रकार के सेंस के प्रति संवेदनशील होते हैं। इसमें पूर्ण विकसित रिसेप्टर ऑर्गन्स पाए जाते हैं और ये एक्सटर्नल सेंस को ग्रहण करने का मदद करते हैं। बाहरी उद्दीपनों को ये रिसेप्टर ऑर्गन्स ग्रहण करते हैं और ये रिसेप्टर ऑर्गन्स को ही सेंस ऑर्गन कहते हैं। और इनकी जो स्ट्रक्चर होती है वो काफ़ी सरल होती है, इसकी संरचना बहुत सरल होती है। तो जो फेरेटिमा पोस्थुमा है उसमें तीन प्रकार के रिसेप्टर ऑर्गन्स या सेंस ऑर्गन पाए जाते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से सेंस ऑर्गन इसमें पाए जाते हैं। पहला है एपिडर्मल रिसेप्टर। ये जो सेंस ऑर्गन है पूर्ण रूप से एपिडर्मिस में पाए जाते हैं और वेंट्रल और लेटरल सतह पर इनकी संख्या अधिक होती है। इसमें एक उभरी हुई क्यूटिकल का स्तर होता है जो कि रिसेप्टर कोशिकाओं के समूह को ढकता है। ये क्यूटिकल का पार्ट है। इस एपिडर्मल रिसेप्टर में ये क्यूटिकल का भाग है जो ऐसे उभरी हुई संरचना बनाता है और ग्राही जो कोशिकाएं होती हैं उनके समूह को ढका रहता है। इसकी जो स्तंभी रिसेप्टर कोशिकाएं जो होती हैं कि बाहरी सिरों पर छोटे-छोटे प्रवर्ध पाए जाते हैं, हेयर लाइक प्रोसेस पाया जाता है। ये हेयर लाइक प्रोसेस है। तो रिसेप्टर ऑर्गन्स के बाहर एरिया में हेयर लाइक प्रोसेस पाया जाता है और अंदर की ओर इसमें जो होते हैं नर्व फाइबर्स पाए जाते हैं। अंदर की ओर नर्व फाइबर्स पाए जाते हैं जिसे तंत्रिका तंतु कहा जाता है। और ये कोशिकाएं चारों ओर से सपोर्टिंग एपिडर्मल कोशिकाओं से घिरी रहती है। ये चारों तरफ से सपोर्टिंग एपिडर्मल सेल्स इनको घेर के रखती है। किसको? रिसेप्टर सेल्स को। इनके जो न्यूक्लियस होते हैं अलग-अलग स्तर होते हैं। ये न्यूक्लियस एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, तो अलग-अलग लेयर में इसके न्यूक्लियस पाए जाते हैं और इसके अंदर की ओर बेसल सेल्स पाए जाते हैं। ये बेसल सेल्स अंदर की ओर पाए जाते हैं। तो ये जो एपिडर्मल रिसेप्टर होते हैं ये टेक्टाइल होते हैं, स्पर्शग्राही होते हैं। ये रासायनिक उद्दीपनों एवं तापमान को भी ग्रहण करने की क्षमता रखते हैं। तो ये कहलाता है एपिडर्मल रिसेप्टर। इसके बाद दूसरा रिसेप्टर आता है बकल रिसेप्टर। बकल रिसेप्टर जो होता है ये भी, अ, जो होता है एपिडर्मल रिसेप्टर के समान होता है और ये बकल चैम्बर की जो एपिथेलियम है वहाँ पर सीमित रहती है।
केवल इनके बाहरी सिरे अपेक्षाकृत चौड़े और संवेदी रोम अधिक पाए जाते हैं। तो ये रिसेप्टर सेल्स में बाहर का ये जो सिरा है ये ज़्यादा चौड़ा पाया जाता है और ये रोम्स जो हैं, सीलिया जो है ज़्यादा पाए जाते हैं बनिस्बत एपिडर्मल रिसेप्टर की। इनकी जो कोशिकाएं होती हैं में केंद्रक अधिक गहराई में स्थित होते हैं। केंद्रक जो है काफ़ी नीचे की ओर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, अधिक गहराई में न्यूक्लियस यहाँ पाए जाते हैं। और ये ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर एवं गैस्ट्रो रिसेप्टर होते हैं। ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर तथा स्वादग्राही, गैस्ट्रो रिसेप्टर मतलब स्वादग्राही होते हैं। इन्हीं की सहायता से जो अर्थवर्म है वो भोजन को पहचानता है। ये रासायनिक उद्दीपनों के ग्रहण करने की भी क्षमता रखते हैं। तो ये था बकल रिसेप्टर। और लास्ट रिसेप्टर आता है फोटो रिसेप्टर। जैसे कि आप नाम से ही पहचान रहे होंगे कि ये काम क्या करता होगा, फोटो को रिसेप्ट करता है। तो this one is photo receptor. ये जो रिसेप्टर होता है अर्थवर्म में प्रोस्टोमियम व पेरिस्टोमियम में पाए जाते हैं। पिछले सिरे की ओर इनकी संख्या धीरे धीरे कम हो जाती है। क्लाइटेलम में इनका अभाव होता है। क्लाइटेलम चौदह, पंद्रह, सोलह जो सेगमेंट्स होते हैं एक साथ मिलकर बनाते हैं, उसमें इनका अभाव होता है। प्रत्येक जो फोटो रिसेप्टर में एक एग लाइक सेल्स होते हैं। ये फोटो रिसेप्टर सेल्स हैं, ये एग लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है, जिसमें कि न्यूक्लियस तथा स्वच्छ कोशिका द्रव पाया जाता है। ये न्यूक्लियस है और इसमें कोशिका साइटोप्लाज्म पाया जाता है। इसके जो साइटोप्लाज्म में न्यूरोफाइब्रिल का जाल होता है एवं छोटा एल आकार का इसमें लेंस पाया जाता है। ये एल आकार का लेंस पाया जाता है और इसी को ऑप्टिक ऑर्गेनल्स कहा जाता है, जो हाइलिन जो सब्सटेंस का बना होता है। लेंस द्वारा प्रकाश की किरणों को तंत्रिका तंतुओं में केंद्रित करने का कार्य <clears throat> किया जाता है। ये नर्व्स में लेंस के द्वारा प्रकाश की किरणों को भेजा जाता है। जो तंत्रिका तंतु हैं, जो नर्व्स हैं, वो एक साथ संग्रहित होकर अभिवाही तंत्रिका तंतु बनाते हैं। यह तंत्रिका नर्व्स जो है कोशिका के आधार से बाहर निकलकर सेंट्रल नर्वस सिस्टम से जुड़ जाता है। जो फोटोरिसेप्टर है अर्थवर्म को प्रकाश की तीव्रता तथा उपस्थिति का ज्ञान कराता है। अर्थवर्म के अर्थवर्म जो होता है दिन के तेज प्रकाश से दूर भागते हैं और जब इन पर तेज प्रकाश डाला जाता है तो ये अपने सुरंग में घुस जाते हैं। ये हमेशा रात्रि के समय ही बाहर निकलते हैं, अर्थात ये जो होते हैं नॉक्टर्नल हैबिट वाले होते हैं। तो फोटो रिसेप्टर्स में क्यूटिकल भी पाया जाता है, सपोर्टिंग एपिडर्मल सेल्स भी होते हैं। इस प्रकार ये फोटो को रिसेप्ट करने में मदद करते हैं। तो आज हमने इस प्रेजेंटेशन के माध्यम से अर्थवर्म के सेंस ऑर्गन का अध्ययन किया। आशा है आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। Thanks for watching, thank you.